Hello guys, welcome back to another video of Microsoft Excel. आज के इस वीडियो में हम लोग एक्सेल का एक बहुत ही कमाल का ऑप्शन सीखने वाले हैं जिसका नाम है flash fill. सो वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। आई होप आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। सो, ये जो एक्सेल का flash fill ऑप्शन है, इसकी मदद से हम लोग अपने टेक्स्ट में से कोई एक स्पेसिफिक टेक्स्ट निकाल कर एक अलग सेल में आसानी से रख सकते हैं। Let me show you how. बिना टाइम वेस्ट किए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो, हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं flash fill के एकदम बेसिक टास्क के साथ। मान लीजिए हमें इस फुल नेम में से फर्स्ट नेम सेपरेट करके इस रेंज में लिखना है। सो, ऐसा करने के लिए हमें सिर्फ लिखना होगा यहाँ पे एलॉन द फर्स्ट नेम। यहाँ पे मैंने फर्स्ट नेम लिख दिया है। एंटर प्रेस करके जब जैसे ही मैं यहाँ पे जे लिखूंगा, जे लिखते ही यहाँ पे देखिए सजेशंस आ गए हैं ग्रे कलर के लेटर्स में। मुझे सिर्फ यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, एंटर प्रेस कर देना है। यहाँ पे देखिए सभी नेम्स के फर्स्ट नेम आ गए हैं। सो ये जो हुआ है सब कुछ flash fill के कारण हुआ है, जिसके लिए हमें सबसे पहले एक हिंट देना होगा एक्सेल को। यहाँ पे मैंने सबसे पहले एलॉन नाम लिखा था and then we went to second cell and typed J. हमने जे लिखते ही यहाँ पे सारे सजेशंस आ गए। एक्सेल समझ गया कि आगे ये क्या लिखने वाले हैं। तो ये सब कुछ हुआ flash fill के कारण। नेक्स्ट, इसी तरह से अगर मुझे यहाँ पे लास्ट नेम चाहिए सिर्फ, तो मुझे लिखना होगा यहाँ पे मस्क। Flash fill को करने का दूसरा तरीका ये है कि मस्क लिखने के बाद मैं यहाँ पे इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ, इस पूरी रेंज को। हमें जाना है होम टैब के एडिटिंग ग्रुप में फिल ऑप्शन पे। यहाँ पे लास्ट ऑप्शन है flash fill, इस पे क्लिक करते ही सभी नेम्स के लास्ट नेम यहाँ पे निकल कर आ गए। हमें कुछ भी ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। सो, ये हमने क्या सीखा, हमने यहाँ पे फर्स्ट नेम और लास्ट नेम को सेपरेट करके लिखना सीखा। Flash fill के और भी कई सारे काम हैं। Let me show you one more. हम यहाँ पे दो अलग-अलग सेल के कंटेंट को मिलाकर एक सेल में भी रख सकते हैं। कैसे? हमें यहाँ पे लिखना होगा फर्स्ट एलॉन मस्क। तो मैंने यहाँ पे एक्सेल को हिंट दे दिया है कि फर्स्ट जो है वैल्यू है फर्स्ट वो आ जाए इस सेल से, एंड जो एलॉन मस्क की जो वैल्यू है वो यहाँ पे बी टू सेल से आ जाए। देन हमें क्या करना है, हमें इस सेल रेंज को सिलेक्ट करना है। अब फ्लैश की एक शॉर्टकट की भी है। Flash fill को करने के लिए हमें प्रेस करना होगा कंट्रोल प्लस ई। प्रेस करते ही यहाँ पे देखिए सभी नेम्स आ गए हैं, दोनों जो सेल्स हैं वो कंबाइन हो गए हैं। First Elon Musk, second Jeff Bezos, third is Bernard Arnault, सभी अपने आप यहाँ पे आ गए हैं। तो ये तो हो गया सेपरेट करना फर्स्ट नेम और लास्ट नेम को, दो सेल को कंबाइन करना।
नेक्स्ट हम लोग जो है यहाँ तक अभी मैंने क्या किया, इस सेल के कंटेंट को और इस सेल के कंटेंट को अलग किया है या फिर ऐड किया है। हम चाहें तो कंप्लीटली डिफरेंट सेंटेंस बना सकते हैं flash fill की मदद से। इसको देख के आप बिल्कुल ही चौंक जाओगे कि ये भी फीचर है एक्सेल में। यहाँ पे मैं लिखने वाला हूँ द फर्स्ट, तो मैंने यहाँ पे ये सेंटेंस लिखा है, the first richest person in the world is Elon Musk. तो मैंने यहाँ पे हिंट दे दिया है एक्सेल को कि ये जो फर्स्ट वैल्यू है वो आ जाए यहाँ पे ए वन सेल से, और जो यहाँ पे एलॉन मस्क लिखा है वो आ जाए यहाँ पे बी टू सेल से। सो इसको भी हम लोग यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं। हमें जाना है होम टैब के एडिटिंग ग्रुप में फिल ऑप्शन पे, यहाँ पे flash fill पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही आप देखिए यहाँ पे सारे के सारे सेंटेंसेस अपने आप जस्ट वन क्लिक से लिख के आ गए हैं। First richest person is Elon Musk, the fourth richest person in the world is Bill Gates, the tenth richest person in the world is Warren Buffett. So देखिए कितना कमाल का ऑप्शन है ये flash fill. कुछ और भी फीचर्स हैं इस flash fill ऑप्शन के। Let me delete this. Okay, so अगर हम चाहते हैं कि सभी नेम्स के फर्स्ट लेटर यहाँ पे हूबहू आ जाएं, तो इसके लिए मुझे सिर्फ यहाँ पे लिखना होगा स्मॉल ई। अगर मैं यहाँ पे स्मॉल ई लिखूंगा तो सभी के फर्स्ट लेटर स्मॉल लेटर में आएंगे। अगर मैं यहाँ पे कैपिटल ई लिखूंगा तो सभी के फर्स्ट लेटर कैपिटल में आएंगे। ई लिखने के बाद इस रेंज को सिलेक्ट कर लेते हैं, फिल flash fill. इसका शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस ई, अदरवाइज हम लोग यहाँ पे फिल पे जाके भी कर सकते हैं। अगर मुझे शुरुआत के दो लेटर्स चाहिए, जैसे कि ई एल, यहाँ पे इस बार मैं स्मॉल लेटर में लिख रहा हूँ। जैसे ही नेक्स्ट सेल पे जाके मैं जे लिखूंगा तो यहाँ पे देखिए सजेशंस अपने आप आ गए। सो flash fill को करने के तीन तरीके हैं। इन सजेशंस का इंतजार करो, या फिर कंट्रोल प्लस ई की मदद से, या फिर होम टैब के एडिटिंग ग्रुप में फिल ऑप्शन की मदद से हम लोग कर सकते हैं। अगर आप सजेशंस की मदद ले रहे हो तो आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको सिर्फ एंटर प्रेस करना है, सभी नेम्स के शुरुआत के दो लेटर्स स्मॉल लेटर में आ जाएंगे। ओके, नेक्स्ट इसको करते हैं डिलीट। अगर आपको अगेन कोई भी एक पैटर्न चाहिए तो आप उसको आसानी से दे सकते हो। जैसे कि मुझे सभी जो फर्स्ट नेम है स्मॉल लेटर्स में चाहिए, ई एल ओ एन मैंने लिख दिया। अगर मैं यहाँ पे जे लिखूंगा, जे लिखते ही यहाँ पे सजेशंस आ गए, एंटर प्रेस करते ही ये हमारे सामने सारे के सारे फर्स्ट नेम स्मॉल लेटर्स में आ गए। तो ये थे कुछ एग्जाम्पल्स। कुछ और भी एग्जाम्पल्स मैंने यहाँ पे निकाल के रखे हैं आप सभी के लिए, हेल्प के लिए।
सो अगर यहाँ पे मुझे प्रोफेशंस निकालकर एक सेपरेट सेल में लिखना है तो उसको भी हम लोग flash fill की मदद से कर सकते हैं। हमें लिखना होगा सिर्फ डी आर, नेक्स्ट सेल पे जाना है, जैसे ही मैं यहाँ पे ई लिखूंगा तो अपने आप सजेशंस सारे आ जाएंगे। हमें सिर्फ एंटर प्रेस करना है और ये रहे सारे प्रोफेशंस अलग रेंज में। अगर मुझे इस पूरे टेक्स्ट में से फर्स्ट नेम निकाल कर यहाँ पे रखना है, then we can do this also. हमें लिखना है रिचर्ड, देन इस रेंज को सिलेक्ट करना है, एडिटिंग ग्रुप में जाके फिल पे क्लिक करना है and then flash fill option पे क्लिक कर देना है। सभी के फर्स्ट नेम यहाँ पे आ गए हैं। एक और the last the most important example, इसको मिस मत करना। अगर मुझे चाहिए यहाँ पे डॉक्टर पार्कर, यानी कि प्रोफेशन और लास्ट नेम, ये आखिरी एग्जाम्पल बताने वाला हूँ, तो इसको कर सकते हैं। यहाँ पे लिखना होगा D R doctor dot Parker, यहाँ पे मैंने प्रोफेशन और लास्ट नेम लिख दिया है। सेल रेंज को सिलेक्ट करना है, कंट्रोल प्लस ई प्रेस करते ही यहाँ पे flash fill हो जाएगा and then we can see जो प्रोफेशन है वो आ गया है और लास्ट नेम आ गया है, doctor Parker, engineer Bell, engineer Allen, doctor Raw. So इतना काम का है हमारा ये flash fill option. Now इस flash fill ऑप्शन के इतने फीचर्स होने के अलावा इसके कुछ लिमिटेशंस भी हैं। Limitations would be wrong word, सिर्फ एक लिमिटेशन है, वो ये है कि अगर हमारे डेटा के बीच में कॉन्टिन्यूटी अगर ब्रेक हो गई, अगर मैं इसको डिलीट कर देता हूं, let me delete this also, तो ये काम करना बंद कर देगा। सो यहाँ पे मैं इस रेंज को ब्लैंक छोड़ रहा हूँ और पिछली बार की तरह यहाँ पे मुझे चाहिए doctor Parker, profession and last name. So फिर से मैं यहाँ पे लिखता हूँ डॉक्टर डॉट पार्कर एंड पिछली बार की ही तरह इस रेंज को सिलेक्ट करता हूँ, फिल पे जाते हैं, flash fill पे क्लिक करते ही यहाँ पे हमारे सामने आ जाएगी एक error. It is saying we looked at all the data next to your selection and didn't see a pattern for filling in values for you. कह रहा है कि मैंने आपके सिलेक्शन के अगल-बगल सभी डेटा को देखा, लेकिन मुझे ऐसा कोई भी पैटर्न नहीं मिला कि मैं इस रेंज में फिल कर सकूं। सो, इसके लिए मेक श्योर कि जो आपका टेक्स्ट है वो इस डेटा के साथ में होना चाहिए, मीन्स कोई भी सेल का गैप नहीं आना चाहिए। सो, इसके लिए मैं इसको कर देता हूँ कट, इसको यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। नाउ अगर मैं यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ, जाता हूँ फिल पे, flash fill, तो ये काम करेगा एकदम परफेक्टली। सो, ये एक लिमिटेशन है flash fill ऑप्शन की। वैसे इतनी सारी फीचर्स के बाद इस लिमिटेशन का होना कोई बात नहीं, इतना तो हम लोग झेल सकते हैं। सो दैट्स ऑल, इतने काम का फंक्शन है ये flash fill. I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ और चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए ताकि इस तरह की वीडियोस आपको लगातार मिलती रहें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में एक्सेल की कुछ नए टॉपिक के साथ, कुछ नई इन्फॉर्मेशन के साथ जो कि आपको पसंद आएगी, I hope. And that's all. Thank you for watching the full video. See you in my next video. Till then, bye bye, take care, see you soon.